नमस्कार, आप देख रहे हैं समाचार इंडिया, मैं आपके साथ दीपक कुमार। आज हम आपके लिए एक नया कार्यक्रम लेकर आए हैं। कार्यक्रम है ajeeb si baat, जिसके माध्यम से हम उन मुद्दों को उठाने की हर संभव कोशिश करेंगे जिस पर किसी की नज़र नहीं पड़ती। आइए कार्यक्रम की शुरुआत नेताओं से करते हैं। जिस विश्वास के साथ जनता अपना समर्थन एक नेता को देती है, उस उम्मीद से कि वो नेता आमजन का भविष्य बदलेगा, लेकिन वो नेता कब अपनी पार्टी बदल ले, इस बात का जवाब तो खुद उस नेता के पास भी नहीं मिल सकता। जनता तो सिर्फ एक जरिया है पैसे और सत्ता कमाने का। आपको बता दें, ये नेता अपने कार्यकाल में जनता की आशा और उम्मीदों के पैसों से अमीर हो जाते हैं और ऐसा है जनता फिर अगले पाँच साल किसी और नेता से वही आस और उम्मीद लगाकर बैठ जाती है और एक बार फिर वही सब दोहराया जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं, अपनी पार्टियों का आंख मूंद कर समर्थन करने वाले नेता एक पल का वक्त नहीं लेते दल बदल करने में। जब बात सत्ता या धन की आती है तो जनता के भरोसे पर दिए गए वोटों की नीलामी करके ये नेता बेशर्मी के साथ फिर अगले चुनावों में नए वादे और नए मुद्दे लेकर जनता के बीच हाजिर हो जाते हैं। ajeeb si baat कार्यक्रम में हमारी ये रिपोर्ट व्यक्तिगत तौर पर किसी विशेष पार्टी या राजनेता को संबोधित नहीं करती है, बल्कि देश के हर भ्रष्ट नेता की तरफ संकेत करती है। साथ ही इस रिपोर्ट का एकमात्र जनता को जागरूक करना है और सतर्क करना और आईना दिखाना भी है, क्योंकि आज जिस प्रकार का माहौल देश की राजनीति में देखा जा सकता है, चाहे बात कर्नाटक की हो या उत्तराखंड की या फिर देश के किसी भी अन्य राज्य की, पिछले कुछ सालों में सरकारों के बनने और बिगड़ने के आंकड़े देखें तो ये साफ तौर पर दिखाई देता है कि किस प्रकार से ये नेता किसी पार्टी से चुनाव जीत कर आते हैं और सत्ता के लिए किसी दूसरी पार्टी में शामिल हो जाते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, अगर एक रिपोर्ट की हम बात करें तो पिछले चार सालों में देश के लगभग चार हजार छोटे बड़े नेताओं ने अपने दल बदले हैं। इससे इस बात का साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस प्रकार से ये राजनीतिक पार्टियों से जुड़े लोग आम जनता को अपने हाथों की कठपुतली समझते हैं। ajeeb si baat में हमारी इस रिपोर्ट को दिखाने का मकसद भी यही है कि आम जनता जागरूक होकर अपने नेतृत्व का चुनाव करे, नहीं तो परिस्थितियां ऐसी भी हो सकती हैं जैसे राज्यसभा के भीतर बहुमत न होने के बावजूद भी सरकार आरटीआई बिल संशोधित करने में सफल हो पाई, जिसका एकमात्र कारण दलबदुल नेताओं का समर्थन रहा। कई बार जाने अनजाने में हम अपने लिए ऐसे प्रतिनिधि का चयन कर लेते हैं जो आगे जाकर हमारे लोकतंत्र के लिए घातक साबित हो जाते हैं। आखिर में हम आपसे बस यही अपील करते हैं कि अपने जनप्रतिनिधि का चुनाव सतर्क एवं जागरूक होकर करें, न कि जातिगत और क्षेत्रवादी परिस्थितियों को देखकर। ajeeb si baat में बस इतना ही, पर जाते जाते हमारी आपसे एक अपील है कि अगर आपके पास भी कुछ अजीब होता नज़र आ रहा है जो देश में रहते हुए नहीं होना चाहिए, तो आप उसकी आवाज़ उठाइए, हम आपकी आवाज़ को बुलंद करने का काम करेंगे।
इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए समाचार इंडिया के साथ, खबर से लेकर असर तक।